आज हम बना रहे हैं चावल और chana dal का instant dosa, जिसे मैंने अपनी स्कूल फ्रेंड ममता गुप्ता से सीखा है। chana dal का डोसा बनाने के लिए एक बाउल में एक कप चावल और आधा कप chana dal डाल देते हैं। इसको पहले दो पानी से अच्छी तरह धो लेंगे और इसके बाद इसमें पानी डालकर छः से सात घंटे के लिए या रात भर भिगो के रख देते हैं। सात घंटे के बाद chana dal और चावल भीग के तैयार हैं। अभी इसको हम वापस एक बार और धो लेंगे और एक मिक्सी का जार लेते हैं। मिक्सी के जार में भिगोए हुए चावल और chana dal को डाल देंगे। मैंने छोटे वाले मिक्सी जार का यूज़ किया है, इसीलिए मैं इसे दो से तीन बार में पीसूँगी। यदि आप बड़ा वाला जार ले रहे हैं तो ये एक बार में भी पीस जाएगा। अभी इसमें एक छोटा चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच Kali mirch, तीन सूखी हुई लाल मिर्च। सूखी मिर्च के स्थान पे आप हरी मिर्च का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब इसमें दो बड़े चम्मच पानी डालकर इसको मिक्सी में पीस लेंगे। इसे हमें फाइन पेस्ट तैयार करना है। बाकी बचे हुए दाल और चावल को भी इसी तरह से हम पीस लेते हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखें। यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। chana dal से डोसा का बैटर बनाने के लिए मैंने एक कप चावल, आधा कप chana dal, एक छोटा चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच Kali mirch और तीन सूखी हुई लाल मिर्च का प्रयोग किया है। सारे भिगोए हुए चावल और दाल को थोड़ा थोड़ा करके हम मिक्सी के जार में फाइन पेस्ट पीस लेंगे। सभी को पीस कर एक बाउल में निकाल लिया। अब इसमें एक छोटा चम्मच नमक नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले लें और आधी छोटी चम्मच haldi powder डाल दिया है। नमक और हल्दी को बैटर में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बैटर की कंसिस्टेंसी नॉर्मल डोसा के बैटर की जैसी ही होगी। यदि आपको ये गाढ़ी लग रही है तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दें। मैंने दाल चावल पीसते समय हर बैच में दो दो चम्मच पानी का इस्तेमाल किया था। उसी से बैटर बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी की बनी है, इसीलिए पीसते समय ज़्यादा पानी इस्तेमाल ना करें। अभी गैस पे एक तवे को गर्म होने रखा है। तवा के हल्का गर्म होने पे इस पर एक लेडल बैटर डाल दिया और बैटर को अंदर से बाहर गोल गोल घुमाते हुए डोसा का शेप दे देते हैं। बैटर डालते समय गैस का फ्लेम लो रखना है और जब हम डोसा फैला लें तब उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे। एक मिनट के बाद डोसा पे एक छोटा चम्मच रिफाइंड oil डाल देते हैं। अब इसके ऊपर कटी हुई धनिया पत्ती और fine chop किए हुए प्याज डाल देते हैं। आप चाहें तो इसमें अदरक को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं या फिर आप ग्रीन चिली fine chop करके डाल सकते हैं। यह आपकी पसंद पर निर्भर करता है कि डोसे के ऊपर आप क्या डालें। डोसे में हल्के हल्के ब्राउन स्पॉट दिखने लगे हैं तो अभी मैं इसको फोल्ड करके एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। डोसा निकालने के बाद गैस का फ्लेम लो कर दिया है और अब तवे पे थोड़ा सा पानी छिड़कते हैं ताकि तवा का टेम्परेचर कम हो जाए। अभी तवे को एक कॉटन कपड़े से साफ़ कर लेते हैं और तवे पे एक लेडल डोसा का बैटर डाल देंगे। बैटर को अंदर से बाहर की ओर गोल गोल घुमाते हुए डोसा बना लेते हैं।
डोसा को अंदर से बाहर की ओर एक ही डायरेक्शन में घुमाना है, इससे डोसे अच्छे बनते हैं। अब जब डोसा ऊपर से थोड़ा ड्राई हो जाए तब इसके ऊपर एक छोटा चम्मच रिफाइंड oil डाल देंगे। डोसा को फैलाने के बाद गैस का फ्लेम
मीडियम टू हाई कर दिया। अब इस पे कटी हुई प्याज, कटी हुई धनिया पत्ती
और कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे। डोसा में जब तक ऊपर से ब्राउन स्पॉट दिखने ना लगे तब तक हमें सेकना है। तो डोसा में ऊपर से ब्राउन स्पॉट दिख रहे हैं, जैसा आपको दिख रहा होगा। अब डोसा को फोल्ड कर लेते हैं और ये हमारा दूसरा डोसा भी बनके तैयार है। इस तरह से हम बाकी सारे डोसे बना लेंगे। इसे आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व करें।
चटनी की रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।